Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे education loan के बारे में। मतलब कि India में या फिर abroad में जो स्टूडेंट स्टडी करना चाहते हैं, चाहे वो mbbs की हो या अदर कोर्सेज की हो, तो वो लोन लेकर के भी स्टडी कर सकते हैं। अभी हम देखें कि India में भी education इतना महँगा हो गया है। अगर हम mbbs की ही बात कर लें, government कॉलेजों की भी इतनी fees हो गई है, जैसे कि महाराष्ट्र, एमपी, पंजाब, इतनी ज्यादा fees हो गई है कि 2 से 3 लाख रुपए पर ईयर तो government कॉलेज में भी पे करना पड़ रहा है पर ईयर के लिए। तो ये काफी ज्यादा एक्सपेंस हो रहा है इसमें। इसके अलावा हॉस्टल fees, मेस fees, काफी ज्यादा खर्चा आ रहा है स्टूडेंट के लिए। तो ये हर एक स्टूडेंट के लिए पे कर पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो स्टूडेंट education loan ले सकते हैं, education loan लेके अपना कोर्सेज कर सकते हैं, चाहे वो mbbs का हो, बीएससी नर्सिंग का हो, या बीएससी एंड वेटनरी course हो, या bms का course हो, कोई सा भी course हो, आप इसमें ग्रेजुएशन के लिए लोन ले सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए लोन ले सकते हैं। India में स्टडी कर रहे स्टूडेंट लोन ले सकते हैं, abroad के लिए भी लोन ले सकते हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में पूरा प्रोसेस बताऊंगा, अमाउंट बताऊंगा, कितना लोन ले सकते हैं, रीपेमेंट आपने कब तक करना है, इंटरेस्ट रेट क्या होगा, इंटरेस्ट पे सब्सिडी मिलती है, छूट मिलती है, वो कितनी मिलेगी, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, डॉक्यूमेंट्स की क्या जरूरत है, टैक्स कैसे छूट मिलेगी, पेमेंट टाइम कितना रहेगा और अप्लाई कैसे करना है, इस बारे में मैं आपको सिंपल सा यहाँ पर प्रोसेस बताऊंगा। जो education loan है वो लेना कोई जटिलता नहीं है, आसानी से आप ले सकते हैं। हम यहाँ पहले SBI के लोन की बात कर लेते हैं, क्योंकि SBI का सबसे बड़ा bank है और स्टूडेंट तकरीबन इसी bank से लोन लेते हैं। बाकी अदर bank के बारे में भी साथ साथ मैं आपको बताता जाऊंगा कि कौन से bank में क्या कंडीशन रहती है लोन की, और इसके बाद में ये भी चर्चा करेंगे कि आपने लोन कैसे लेना है इसमें। तो सबसे पहले SBI के लोन की हम बात कर लेते हैं कि ये लोन आपको कब तक रीपेमेंट करना है। अगर आप किसी bank से education loan लेते हैं तो वो education loan आपको कब तक चुकाना होता है, तो इसका जो टाइमिंग होता है वो 15 इयर्स का टाइम होता है, यानी कि 15 साल तक आपको ये लोन पे करना है, 15 साल तक आपको लोन पे करना है। अब ये 15 साल कब से काउंट होंगे, तो देखो एक तो course पीरियड होता है। मैं यहाँ पर mbbs की बात करूं तो mbbs का course पीरियड साढ़े पांच साल का होता है, यानी कि साढ़े चार साल का course रहता है और एक साल की इंटर्नशिप होती है, तो ये टोटल साढ़े पांच साल का course रहता है। तो course पीरियड कितना हो गया, साढ़े पांच साल। उसके बाद bank आपको एक साल की और छूट देता है। मान लो आपको कहीं जॉब ना लगे या आप पे कर पाने की, पे नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि जैसे ही आपकी इंटर्नशिप खत्म हुई उसके बाद ही तो आप लोन पे नहीं करने शुरू कर देंगे। तो एक साल bank आपको और टाइम देता है, यानी कि साढ़े छह साल बाद, साढ़े छह साल बाद आप ये लोन का शुरू कर सकते हैं प्रोसेस डिपॉजिट करने का, और साढ़े छह साल के बाद में पंद्रह साल तक इसको कभी भी पे कर सकते हैं। पंद्रह साल से पहले भी पे कर सकते हैं, यानी कि ये आप दस इयर्स के लिए भी रख सकते हैं, और ये पंद्रह साल के भी लिए रख सकते हैं। ये जो रीपेमेंट का टेन्योर है, ये अलग अलग बैंक का अलग अलग होता है। कोई कोई बैंक ट्वेंटी इयर्स भी देता है, कोई बैंक फिफ्टीन देता है तो कोई टेन इयर्स में भी आपको ये सारा पे करना होता है। तो ये टोटल पंद्रह साल ये हो गए, प्लस साढ़े छह साल जब आप course करेंगे तब आप बैंक आपको ये भी नहीं बोलेगा कि आपने पे करना है, कब पे करना है। ये आप पंद्रह साल के लिए आप इसकी ईएमआई साढ़े छह साल बाद बनवाएँगे इसकी बैंक में जाकर के। अभी इसका प्रोसेसिंग चार्जेस क्या रहेगा? प्रोसेसिंग चार्जेस होता है कि बैंक जब लोन देता है तो उस पर कुछ चार्ज लेता है प्रोसेसिंग के लिए। तो अगर 20 लाख तक आप लोन लेते हैं तो इसका कोई प्रोसेसिंग चार्ज नहीं है। अगर 20 लाख से ऊपर लेते हैं तो इसमें टेन थाउज़ेंड आपको ये प्रोसेसिंग चार्जेस देना होगा, प्लस टैक्स इसके साथ में है। अब इस सिक्योरिटी के लिए क्या रखना पड़ेगा आपको? तो बैंक जब आपको लोन देगा तो आपसे सिक्योरिटी लेगा कि ये लोन आप अगर पे नहीं कर पा रहे, स्टूडेंट नहीं कर पा रहा है तो ये लोन कैसे पे होगा। हो सकता है किसी कंडीशन में स्टूडेंट लो पे, लोन पे नहीं कर पाए तो उनके पेरेंट्स करेंगे या फिर कुछ अपने वो सिक्योरिटी रख लेता है, तो ये सिक्योरिटी बैंक को देनी होगी। तो साढ़े सात लाख तक अगर कोई लोन लेता है, कोई स्टूडेंट लोन लेता है साढ़े सात लाख तक, तो पेरेंट्स या फिर गार्जियन को को बोरोवर के तहत उनको रहना पड़ेगा, यानी कि पेरेंट्स और गार्जियन को को बोरोवर रहना पड़ेगा। इसमें कोई कोलेटरल सिक्योरिटी नहीं है, कोई थर्ड पार्टी गारंटी नहीं है साढ़े सात लाख तक। अगर साढ़े सात लाख से ऊपर आप लोन लेते हैं तो ये पेरेंट्स और गार्जियन को को बोरोवर तो रहना ही पड़ेगा, इसके साथ साथ आपको कोलेटरल सिक्योरिटी देनी होगी, थर्ड पार्टी गारंटी देनी होगी। मतलब इसमें आप जमीन के कागजात रख सकते हैं, रजिस्ट्री रख सकते हैं, प्लॉट की रजिस्ट्री रख सकते हैं, फ्लैट की रजिस्ट्री रख सकते हैं। तो इसमें आपको कोई भी चीज मॉर्गेज रखनी पड़ेगी, कोई भी चीज यहाँ पर बैंक के पास गिरवी रखनी पड़ेगी। यहाँ पर बैंक एक चीज देखता है जो उसकी वैल्यू है उसके अकॉर्डिंग भी ये लोन सैंक्शन करता है, ये भी कंडीशन है। अब इसके बाद में मार्जिन क्या होता है? मार्जिन का मतलब कि लोन कितना अमाउंट देगा और आप अपनी जेब से कितना अमाउंट देंगे, उसको मार्जिन मनी कहा जाता है। आप अपनी जेब से देंगे वो मार्जिन मनी कहा जाता है। तो साढ़े चार लाख तक आप लोन लेते हैं पूरे course का, तो बैंक को कुछ भी नहीं, यानी कि बैंक के खुद ही इतना सारा लोन दे देगा आपको। लेकिन साढ़े चार लाख से ऊपर लेते हैं और India में आप course कर रहे हैं, कोई भी course mbbs हो या फिर अदर course हो, तो पांच परसेंट आपको यहाँ पर अपने जेब से पैसा देना पड़ेगा, 95% बैंक पैसा देगा यहाँ पर India की कंडीशन में। अगर चार लाख से ऊपर का लोन लेते हैं, abroad से अगर आप course कर रहे हैं तो 15% यहाँ देना पड़ेगा। मान लो आप एक करोड़ लोन ले रहे हैं तो 85 लाख बैंक दे देगा और 15 लाख आपको अपने जेब से देना पड़ेगा। तो ये मार्जिन मनी है इसमें। अभी जो रीपेमेंट है वो आपका course कंप्लीट होने के एक साल बाद शुरू हो जाएगा। जो मैंने टाइम बताया आपको, साढ़े छह साल बाद रीपेमेंट शुरू हो जाएगा। उसके बाद आपको ये लोन चुकाना है और ये पंद्रह साल में चुकाना है SBI की कंडीशन में। अब इसमें है जो टाइमिंग है इसका course पीरियड का, वो टाइमिंग है 15, ये जो course पीरियड का मैंने बताया आपको, course खत्म होने के बाद एक साल का टाइम दिया जाएगा, उसको मोराटोरियम टाइम कहा जाता है। अब इसका इंटरेस्ट कितना लगेगा, तो इंटरेस्ट इसका SBI की कंडीशन में 9.15% से लेके 10.47% पर एनम का लगता है। लेकिन ये bank to bank depend करता है, किसी किसी bank में 9% है, किसी में 10% है, किसी में 8.5% भी है। तो ये bank के ऊपर डिपेंड करता है कि ये कितना परसेंट इंटरेस्ट रेट लेता है। यहाँ पर मैं आपको एक बता दूँ कि इंटरेस्ट रेट डिपेंड करता है आपके पेरेंट्स के सिबिल स्कोर पर। ये सिबिल स्कोर अगर 800 से ज्यादा है तो कोई कोई bank कम इंटरेस्ट रेट भी देता है। अगर सिबिल स्कोर 700 से कम है तो bank ज्यादा इंटरेस्ट रेट भी ले सकता है इसमें। अब ये जो मोराटोरियम टाइम है ये कब से शुरू होता है, यानी कि ये course पीरियड आपका course पीरियड प्लस एक साल का जो आपका टाइम दिया गया है कि एक साल बाद कर सकते हैं, तो जब से आप ये लोन लेंगे तब से ही इंटरेस्ट शुरू हो जाएगा, इंटरेस्ट शुरू हो जाएगा। तो ये मंथली इंटरेस्ट लगेगा, साथ साथ आप इसको पे भी कर सकते हैं। अगर साथ साथ पे करेंगे तो इतना ज्यादा भार नहीं पड़ेगा लास्ट में। मैं तो आपको सलाह यही दूँगा कि आप इस इंटरेस्ट को साथ साथ पे करते जाएँ। आ, ये जो इंटरेस्ट है इस पे छूट भी मिलती है, हम आगे बात करेंगे कि कौन कौन से कैंडिडेट को इस पे छूट मिलती है। तो अगर आप इसको साथ साथ पे कर रहे हैं तो 15 साल के लिए जो आप साढ़े छह साल बाद जो ईएमआई बनवाएँगे उसमें आपका सिर्फ प्रिंसिपल अमाउंट का ही ईएमआई बनेगा। अगर आप साथ साथ पे नहीं कर रहे इंटरेस्ट तो साढ़े छह साल तक bank आपको कुछ भी नहीं बोलेगा, साढ़े छह साल तक bank कुछ भी नहीं बोलेगा। लेकिन साढ़े छह साल बाद जो इंटरेस्ट लगा है आपका प्लस प्रिंसिपल अमाउंट है उस पर ईएमआई बनेगी। मैं आपको यहां बता दूँ कि जो course के दौरान और एक साल का जो टाइम दिया जाता है, जो मोराटोरियम टाइम होता है, उसके अंदर इंटरेस्ट जो कैलकुलेट होता है वो सिंपल इंटरेस्ट होता है, कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं होता है, यानी साधारण ब्याज लगता है, चक्रवर्ती ब्याज नहीं लगता है, ब्याज पर ब्याज नहीं लगता है इसमें। तो अगर साथ साथ आप पे करते जाते हैं तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपका जो टाइमिंग है वो 15 इयर्स का रहेगा। अब इसमें हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, कि इसमें क्या-क्या एलिजिबिलिटी है। तो इसमें हम सबसे पहले देखते हैं कि जो course है वो कर रहे हैं, India में कर रहे हैं स्टूडेंट, उनके लिए भी ये लोन मिलता है। जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हैं, टेक्निकल course कर रहे हैं, प्रोफेशनल course कर रहे हैं। प्रोफेशनल course में आपका MBBS, BDS, veterinary, AYUSH, BSc nursing, ये सारे के सारे प्रोफेशनल डिग्री कोर्सेज में आ जाते हैं। डिप्लोमा कोर्सेज भी करते हैं, उनके लिए भी India में रह रहे स्टूडेंट के लिए ये लोन लागू है, ले सकते हैं वो। abroad में जो course कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, टेक्निकल course कर रहे हैं, जॉब ओरिएंटेड प्रोफेशनल course कर रहे हैं, उनके लिए भी ये लागू है, लेकिन वो रेपुटेटेड यूनिवर्सिटी होनी चाहिए। अब आपको इसमें कौन-कौन से उस पर ये लोन मिलेगा। एक तो fees पर लोन मिलेगा आपको, इसमें हॉस्टल पर लोन मिलेगा आपको, इसके बाद एग्जामिनेशन fees पर लोन मिल सकता है, लाइब्रेरी, लेबोरेटरी fees पर आप बुक्स वगैरह परचेज करते हैं, कोई इक्विपमेंट परचेज करते हैं, इंस्ट्रूमेंट परचेज करते हैं, यूनिफॉर्म, इसके बाद कंप्यूटर वगैरह या फिर असेंशियल जो कंप्लीशन course के लिए जरूरत है वो उनके लिए भी लोन मिलेगा आपको। काशन मनी के लिए लोन मिलेगा, बिल्डिंग फंड्स के लिए लोन मिलेगा, जो रिफंडेबल अमाउंट डिपॉजिट होता है उसके लिए भी लोन मिलेगा, ट्रेवल एक्सपेंस के लिए, इसके बाद में और भी कोई अगर आपका जैसे टूर वगैरह प्रोजेक्ट वगैरह तो उसके लिए भी ये लोन आपको मिलेगा। अब ये लोन अमाउंट कितना रहेगा, तो SBI की कंडीशन में अगर medical course करता है कोई स्टूडेंट तो 30 लाख उसको लोन मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर और कंडीशन है कि अगर ये कंडीशन देखी जाती है India में, इसकी हायर लोन की लिमिट भी 50 लाख रुपए है, 50 लाख रुपए तक आपको ये लोन मिल जाएगा। private की कंडीशन में ये ज्यादा भी मिल जाता है, लेकिन मैंने आपको कहा है कि ये bank के ऊपर डिपेंड करता है, bank आपके ऊपर कितना फेथ करता है, आप कोलेटरल सिक्योरिटी के अंदर कितनी वैल्यू की यहाँ जो रजिस्ट्री वगैरह है वो रख रहे हैं उसके ऊपर भी ये अमाउंट डिपेंड करता है। लेकिन medical कोर्सेज के लिए 30 लाख तक ये लोन मिल जाता है। यहाँ पर अगर कोई abroad में course कर रहा है, चाहे वो mbbs या अदर कोर्सेज हो, 1.5 करोड़ तक उसको लोन मिल जाता है। मैं फिर से कहूंगा कि ये bank के लिए bank to bank very करता है यहाँ पर। इसके बाद में हम बात करते हैं आगे इसकी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट के बारे में कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है आपको यहाँ पर। तो आपको यहाँ पर टेंथ की मार्कशीट की जरूरत है, ट्वेल्थ की मार्कशीट की जरूरत है। यहाँ पर ओरिजिनल की जरूरत नहीं होती है, यहाँ फोटोकॉपी की जरूरत होती है। अगर कोई स्टूडेंट ग्रेजुएट है, ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए ले रहा है तो ग्रेजुएशन की मार्कशीट की आवश्यकता है। इसके बाद एंट्रेंस Exam Result की यानी नीट के Result की, अलॉटमेंट लेटर की जरूरत है, प्रूफ ऑफ admission की। और इसके बाद में आपको कॉलेज से ये लिखवाना है कि आपकी fees का कितना खर्चा आ रहा है, कॉलेज एक लेटर बना के दे देता है, वो आपको यहाँ लगाना है। और इसमें गैप सर्टिफिकेट की जरूरत है, पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ की जरूरत है, स्टूडेंट की, पेरेंट की, को बोरोवर की, गारंटर की एक एक कॉपी की जरूरत है। अगर आप यहाँ मॉर्गेज रख रहे हैं तो उनके कागजात की जरूरत है आपको। 7.5 लाख से ऊपर लोन ले रहे हैं तो सैलरीड पर्सन है तो उनकी लेटेस्ट सैलरी की फॉर्म 16 की, अगर बिजनेस है तो बिजनेस एड्रेस प्रूफ देना है और आईटीआर देना है उनका। bank अकाउंट की 6 महीने की डिटेल्स चाहिए और इसमें फोटोकॉपी चाहिए जो आप मॉर्गेज रख रहे हैं उसकी, मॉर्गेज की तो ओरिजिनल कॉपी ही चाहिए, यहाँ फोटोकॉपी की भी जरूरत है। यहाँ पर पैन नंबर चाहिए, आधार नंबर चाहिए, आ, इनकी फोटोकॉपी चाहिए, पासपोर्ट अगर कोई abroad से लोन लेना चाह रहे हैं तो पासपोर्ट की कॉपी चाहिए और इसमें ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, प्रूफ के लिए, एड्रेस प्रूफ के लिए ये डॉक्यूमेंट्स भी आप यूज कर सकते हैं। अगर उनमें जो डॉक्यूमेंट्स दे रहे हैं उनमें एड्रेस प्रूफ प्रॉपर नहीं है तो जो पेंशनर हैं या फैमिली पेंशनर वाले हैं वो अपना पीपीओ दे सकते हैं यहाँ पर। तो नॉर्मल से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है, इतने सारे ज्यादा जटिल डॉक्यूमेंट्स नहीं है यहाँ पर।
अब बात करते हैं इंटरेस्ट पर सब्सिडी भी मिलती है। तो जो मैंने आपको बताया कि जब से आप लोन ले लेते हैं उसके बाद इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाता है, उसको आप मंथली पेड भी कर सकते हैं। ये इंटरेस्ट मंथली लगता है और ये सिंपल इंटरेस्ट होता है, कोई कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं होता है। तो इंटरेस्ट पर छूट मिलती है। इंटरेस्ट पर किन कैंडिडेट को छूट मिलती है? जो ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के कैंडिडेट हैं, जिनकी फैमिली इनकम वार्षिक साढ़े चार लाख से कम है। मैं फिर से बता देता हूं, यानी कि पूरे फैमिली की इनकम जो वार्षिक इनकम एनुअल इनकम है साढ़े चार लाख से कम है, तो उनका कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा, उनको इंटरेस्ट में यहाँ पर छूट मिल जाएगी। अब यहाँ पर टैक्स रिबेट के बारे में बात करें, टैक्स में भी रिबेट मिलती है यहाँ पर, लेकिन 15 साल के लिए जो लोन का टेन्योर है उसमें 8 साल तक ही छूट मिलती है। यानी कि आप अगर इंटरेस्ट पे कर रहे हैं उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, उसमें आपको छूट मिल जाएगी और वो 8 साल तक ही छूट मिलती रहेगी। तो मैं यहाँ पर सजेस्ट करूंगा जो, जो 15 साल के लिए लोन लेते हैं, आप काफी बड़ा लोन ले रहे हैं और इंटरेस्ट पर टैक्स रिबेट लेना चाहते हैं तो आप 8 साल के लिए ही लें, क्योंकि मैक्सिमम 8 साल तक ही टैक्स रिबेट मिलेगी यहाँ पर। तो 8 साल तक इसकी कोई लिमिट नहीं है, टैक्स लिमिट कितनी भी हो सकती है इसमें। तो ये SBI की कंडीशन है इसमें। अब अप्लाई कैसे करेंगे SBI के लिए और बाकी बैंक्स के लिए अप्लाई कैसे करेंगे इसमें? तो अप्लाई करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात यहां बता देता हूं कि अगर आप Counselling के लिए जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, AYUSH, veterinary सभी के लिए बुक अवेलेबल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से इसको डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इन बुक्स की खास बात यह है कि इसमें तीन साल या चार साल की इसमें कट ऑफ दी गई है, चॉइस लिस्ट दी गई है 2023 के लिए, बॉन्ड की डिटेल्स दी गई है, category wise, college wise, round wise cut off दी गई है। इसके बाद स्टेट की बुक में स्टेट प्रोसीजर के बारे में बताया गया है, Counselling के क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, ayush, वेटनरी और private कॉलेज के लिए ओपन कोटा के लिए भी इसमें सब कुछ समझाया गया है। मैं सोचता हूँ ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी, आप इसकी मदद से Counselling करवा सकते हैं। अब बात करते हैं कि SBI के लिए लोन के लिए हम अप्लाई कैसे करेंगे। तो SBI की वेबसाइट पर, education loan की वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो इसमें अप्लाई नाउ पर क्लिक कर देंगे यहाँ। तो जैसे ही अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर तो आप विद्या लक्ष्मी पोर्टल पर पहुंच जाएंगे। मैं आपको बता दूं कि जो भी education loan होता है आपको पहले विद्या लक्ष्मी पोर्टल पर अप्लाई करना होगा। इससे 43 बैंक्स जुड़े हुए हैं और आप तीन बैंक में एक साथ अप्लाई कर सकते हैं एक ही एप्लीकेशन विद्या लक्ष्मी पोर्टल पर। तो education loan लेने के लिए आपको विद्या लक्ष्मी पोर्टल पर अप्लाई करना होगा। पोर्टल का लिंक मैंने दे दिया है, यहाँ पर अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे तो अप्लाई नाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ दो कंडीशन है। अगर आप सब्सिडी नहीं लेना चाहते यानी कि आपकी फैमिली इनकम साढ़े चार लाख से कम नहीं है, ज्यादा है, तो आप नॉर्मल करेंगे यहाँ पर अप्लाई विद्यालक्ष्मी पोर्टल पर। अगर आपकी साढ़े चार लाख से कम है और आप सब्सिडी लेना चाहते हैं इंटरेस्ट पर, तो आप जन समर्थ डॉट इन पर अप्लाई करेंगे, वहां से लोन अप्लाई करेंगे तो आपकी सब्सिडी मिल जाएगी आपको इंटरेस्ट की, कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा। मोराटोरियम टाइम तक जो मैंने आपको साढ़े छह साल का टाइम बताया, course पीरियड प्लस एक साल का जो बैंक टाइम देता है उस तक कोई किसी प्रकार का इंटरेस्ट आपको पे नहीं करना होगा। जन समर्थ पर आप अगर अप्लाई करते हैं, साढ़े चार लाख से कम है फैमिली एनुअल इनकम, तो इस प्रकार से आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। जन जन समर्थ पर भी अप्लाई कर सकते हैं आप। पहले आपको रजिस्टर करना है, फिर लॉगिन करना है। तो आप या तो जन समर्थ पर अप्लाई करेंगे या फिर विद्यालक्ष्मी पोर्टल पर अप्लाई करेंगे, तो दोनों कंडीशन में ही आपको पहले रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के बाद में आपको डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने, सारी डिटेल उसमें फिल करनी है, कितना लोन चाहिए, कितना बुक्स के लिए चाहिए, आपकी इनकम कितनी है, और फिर इसमें आपको फोटो भी अपलोड करने हैं, डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने हैं यहाँ पर। तो ये इस प्रकार से आप लोन ले सकते हैं। अदर बैंक के लिए भी कंडीशन तकरीबन बैंकों के लिए यही है, चार लाख तक ले सकते हैं, साढ़े सात लाख तक ले सकते हैं और साढ़े सात से ऊपर लोन ले सकते हैं। सब्सिडी मिलेगी आपको साढ़े चार साल तक जिनकी फैमिली इनकम साढ़े चार लाख से कम है। रीपेमेंट टाइम फिफ्टीन ईयर्स वो बैंक पर डिपेंड करता है, किसी किसी का ट्वेंटी ईयर्स भी रहता है। टैक्स रिबेट आठ साल तक मिलेगी, इंटरेस्ट रेट नौ परसेंट के समथिंग रहती है तकरीबन बैंकों की। और अप्लाई आपको विद्यालक्ष्मी पोर्टल पर करना है। अब मैं आपको एक फाइनल कंक्लूजन बता देता हूं कि आपको लोन के लिए कैसे क्या करना है, तो यहां पर आप अच्छी तरह से समझ लीजिए। तो आपको सबसे पहले किसी course में admission लेना है, वो चाहे ग्रेजुएट course हो या पोस्ट ग्रेजुएट हो, चाहे आप mbbs में admission ले रहे हैं, वेटनरी में admission ले रहे हैं, bams में ले रहे हैं या आईआईटी के किसी course में बीटेक वगैरह में admission ले रहे हैं, तो सबसे पहले आपको admission ले लेना है। admission लेने के बाद में आपके पास में Exam रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स तो रहेंगे ही, जैसे कि नीट का Exam होता है, जेई का Exam होता है, वो उसके रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स रहेंगे ही, और आपके एकेडमिक के जो रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी आप फोटोकॉपी करवा लें। और इसके बाद आपको कॉलेज से एक Fees Structure लेना पड़ेगा कि इतनी आप जो भी course के दौरान fees है वो इतने पे करेंगे, वो आपको Fees Structure कॉलेज से लेना होगा और कॉलेज का जो अलॉटमेंट लेटर है वो आपको रखना होगा। तो ये सारा सब कुछ कलेक्ट करने के बाद आपका medical college में admission होने के बाद ये डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करने के बाद में फिर आप विद्यालक्ष्मी पोर्टल पर या जन समर्थ पोर्टल पर अप्लाई करेंगे और एक बार आप एक बार में तीन बैंकों के लिए एप्लीकेशन अप्लाई कर सकते हैं। वो सक्सेसफुल अप्लाई करने के बाद बैंक आपको या तो कॉल करेगा या फिर आप जिन जिन बैंक में आपने तीन बैंक में अप्लाई किया है उनमें आप जाकर के बैंक से मिल सकते हैं। जो एप्लीकेशन का प्रिंट आउट मिलेगा आपके पास, जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है वो आप वहां डिपॉजिट कर सकते हैं, बैंक से बात कर सकते हैं। तो ये जो टाइम रहेगा ये रहेगा admission के बाद, ये जो प्रोसेस रहेगा वो आपका किसी भी इंस्टीट्यूट में admission लेने के बाद में ही ये प्रोसेस रहेगा और बाद में ही बैंक आपको लोन देगा। अब जो आपने एक साल की fees डिपॉजिट कर दी है, क्योंकि medical college में admission लेते समय तो fees डिपॉजिट करनी होगी, तो वो बैंक आपके अकाउंट में वापस कर देगा और जो नेक्स्ट ईयर की fees है वो बैंक आपके कॉलेज में भेजता रहेगा। वो आपकी कंडीशन है कि आप कब कब कितना लोन ले रहे हैं, तो वो बैंक आपके उसमें कॉलेज में वो fees भेजता रहेगा और आपका साथ साथ इंटरेस्ट जुड़ता जाएगा और आप इंटरेस्ट साथ साथ भी पे कर सकते हैं। अगर साढ़े चार साल साढ़े चार लाख से कम है आपकी फैमिली इनकम तो आपको कोई इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा उसमें, bank अपने आप पे करेगा क्योंकि केनरा bank को नोडल bank बना रखा है, वो अपने आप पे करेगा आपकी जो सब्सिडी है इंटरेस्ट की। तो ये प्रोसेस है पूरा का पूरा education loan का। ये आप विद्यालक्ष्मी पोर्टल पर भी देख सकते हैं, जनसमर्थ पोर्टल पर भी देख सकते हैं, SBI की साइट पर, या फिर आप जिस bank से लोन लेना चाहते हैं वहां के education loan की साइट है वहां पर भी आप देख सकते हैं। ये वीडियो आपको ज्यादा से ज्यादा लाइक व शेयर करना है ताकि हर एक स्टूडेंट तक इस प्रकार की इंफॉर्मेशन मिल सके। चैनल को सब्सक्राइब करना है क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन लेके हम आते रहते हैं। education loan के बारे में बताना तो आपको बहुत कुछ था, लेकिन ये वीडियो काफी लंबा हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये बता दूंगा या समय आने पर ये बता दूंगा कि कैसे आपको विद्यालक्ष्मी पोर्टल पर अप्लाई करना है, क्योंकि जब आप medical college में admission ले लेंगे उसके बाद ही प्रोसेस शुरू होगा। Bank से जानकारी आप पहले भी ले सकते हैं, bank जाकर के पूरी जानकारी ले सकते हैं। फिर भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। तो मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।